नमस्कार दोस्तों, DD React पर आपका स्वागत है और मेरा नाम आलोक है। तो आज भी मैं एक वीडियो पर रिएक्शन देने आया हूं, लेकिन ये थोड़ा रिएक्शन मेरा हटकर है, वीडियो भी थोड़ा हटकर है। पूरा वीडियो नहीं लिया है मैंने, एक छोटा सा हिस्सा लिया है। और ये ऐसा हुआ कि भाई मेरे जो सोशल मीडिया अकाउंट्स है जितने भी, उन सब पर मैसेजेस की बाढ़ आ गई और मेरे जीमेल पर, इंस्टा पर, Facebook पर, Twitter पर, हर जगह एक लिंक मेरे दर्शकों ने शेयर किया कि भाई ये लिंक देखिए, ये लिंक देखिए, इस वीडियो को देखिए। तो मुझे लगा कि भाई क्या है, तो मैंने लिंक देखा तो वो लिंक RealEntertainmentTV का था, जिसके होस्ट जो हैं वो Sohaib Chaudhary Bhai हैं। और तो मुझे लगा कि शायद पता नहीं उन्होंने, उनके वीडियोस पर मैं रिएक्शन करता हूं, तो मुझे लगा कि शायद उन्होंने कहीं स्ट्राइक ना दे दिया हो। तो सबसे पहले मैंने मोबाइल पे खोल के देखा भाई आ, तो स्ट्राइक तो नहीं आई हुई थी। तो वीडियो जब मैंने खोला, उनके चैनल पे गया तो देखा कि वहां पर एक थंबनेल इस वीडियो का बना हुआ है, उसमें मेरा भी थोबड़ा लगा हुआ था और थोबड़े पर लिखा हुआ था कि टेक्स्ट में ऊपर कि my message to DD React <clears throat> और थंबनेल में ये लिखा था कि प्लीज स्टॉप। तो मुझे लगा कि भाई ऐसा क्या हो गया, मैंने ऐसा क्या कर दिया भाई कि इनको कहना पड़ा कि मैंने तो कोई ऐसी बदतमीजी भी नहीं की थी उनके, हालांकि उनकी तो मैं तारीफ ही करता हूँ सोहेल भाई की, जिस तरह से वो वीडियो बनाते हैं तो मैं उनकी सोहेब सॉरी सोहैब भाई की, तो उनको मैं तारीफ ही करता हूँ। अभी कल के वीडियो में भी, कल परसों जो एक वीडियो डाला है मैंने, उनमें भी उनकी तारीफ की कि चलो वो जो नॉन मुस्लिम पीएम और प्रेसिडेंट वाला था कि चलो कोई तो मेरी बातों को सुन रहा है, शायद सुना होगा उन्होंने, और कोई ये सवाल पूछ रहा है। तो मैंने कहा कि यार पता नहीं क्या हो गया। फिर मैंने वीडियो खोला, मैंने वीडियो देखा तो उसमें मेरे लिए एक उन्होंने संदेश दिया हुआ था। तो चलिए पहले वो संदेश, अच्छा इसमें पूरा नहीं ले रहा हूं मैं, जो मेरे हिस्से वाला है उतना ही ले रहा हूं। तो पहले वो संदेश देख लेते हैं और फिर मैं उस पर अपना रिएक्शन देता हूं।
अब आता हूँ मेन बात पे, जो मैं मैसेज देना चाहता हूँ DD React जो कि DD Reacts जो कि इंडिया का एक चैनल है, बहुत अच्छा वो काम करते हैं और हर वीडियो में जो उनकी एक पॉजिटिव बात है मुझे बहुत अच्छी लगती है कि वो हर वीडियो में ये कहते हैं, जो रिएक्शन देते वक्त कहते हैं कि इसलिए तो मैं कहता हूँ भाई पढ़ा करो, अपनी अपनी लैंग्वेज में कहते हैं, लेकिन ये बात बहुत अच्छी है और ये बात सच है कि हम पढ़ेंगे तो ही हमें शऊर आएगा, हम पढ़ेंगे तो ही हमें पता चलेगा कि रियलिटी क्या है, तो ही हमें पता चलेगा कि कैसे हमने दूसरे ममालिक से आगे निकलना है, चाहे वो इंडिया है, चाहे वो बांग्लादेश है, चाहे वो चाइना है, कोई भी मुल्क है, हमने उसके साथ कैसे चलना है, उससे आगे कैसे निकलना है। और बहुत अच्छी और पॉजिटिव ये चीज़ लगती है। लेकिन
सोहेब भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपको मुझमें पॉजिटिविटी दिखी, मुझे आपने इस काबिल समझा और मैंने भी यही पॉजिटिविटी आप में भी देखी, तभी मैंने आपके वीडियो पर रिएक्शन देना शुरू किया कि चलो भाई कोई तो है जो कुछ लॉजिकल बात कर रहा है। और मेरे हिसाब से आप पाकिस्तान के उन गिने चुने यूट्यूबर्स में से हो जो लॉजिक पर बात करते हैं और सामने वाला अगर इलॉजिकल बात कर रहा हो, उल्टा सीधा कुछ बोल रहा हो, तो आप उसका काउंटर भी करते हैं। सो भाई रिएक्शन चैनल जो ये मेरा है, ये मैंने इसलिए खोला कि मुझे पाकिस्तान की जो जनता कैमरे पर आकर कुछ भी बोलकर चली जाती है भारत के बारे में खासकर, तो उनको फैक्ट्स के साथ मुझे काउंटर करना था। और अगर आपने मुझे फॉलो किया होगा तो मैं अपने हर वीडियो में फैक्ट्स पर ही बात करता हूं, मैं विदाउट फैक्ट बात नहीं करता हूं। और पता नहीं आप अपने यहाँ के कितने रिएक्शन चैनल को देखते होंगे, जितने भी मैं करीब करीब मैं सबको देखता हूँ, क्योंकि मुझे रिएक्शन देना होता है तो मैं वीडियो, अच्छे वीडियो तलाश करता हूँ। तो और इस चैनल को मुझे खोले हुए भी एक साल हुए, तो एक साल में करीब मैंने 300 के करीब वीडियो, 300 से ज्यादा वीडियोस पे मैंने रिएक्शन दिए होंगे और इतने ही करीब करीब मैंने वीडियो और भी देखे होंगे जिन पर मैंने रिएक्शन नहीं दिया। और पता नहीं आपको मेरी इन बातों पर कितना यकीन होगा, लेकिन 99% वीडियो में जो लोग, जो पब्लिक आती है, 99% पब्लिक ऐसी ही बातें करती है जिसका ना कोई सर होता है ना कोई पैर होता है, इलॉजिकल बात। हर तीसरा आदमी कहता है कि भारत में तो गुर्बत बहुत ज्यादा है, भारत के लोग गरीब बहुत ज्यादा हैं। कोई कहता है कि जी भारत में तो टॉयलेट ही नहीं है, टॉयलेटलेस कंट्री है। एक मोहतरमा तो यहां तक कह बैठी सोहैब भाई कि भारत में सब्जी की दुकान जिस तरह से सब्जियां मिलती हैं वैसे ही यूरेनियम बिकता है।
उन्होंने अपना एटम बम की सारी जो जो उसके अंदर जो कीमियाई चीज़ें इस्तेमाल होती वो बेच रहे हैं, ख़रीद रहे हैं और सड़कों पे बिक रहा है। तो यूरेनियम बेच रहे हैं वो। और आ, मतलब जिस तरह हमारे मुल्क में गुड़ बिकता है वहाँ यूरेनियम बिक रही है।
अब बताइए, इसके अलावा और भी कितनी सारी झूठी बातें, प्रोपेगेंडा, ये सारी बातें की जाती हैं। तो ऐसे सैकड़ों लोगों को मैं सुन चुका हूं जो पाकिस्तान के रहने वाले हैं और पढ़ते लिखते हैं नहीं, इनको जनरल नॉलेज बिल्कुल नहीं है, कुछ भी आकर कह जाते हैं। और तो मेरी जो कोशिश होती है वो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं उनको काउंटर के साथ, जो काउंटर करूं वो फैक्ट्स के साथ करूं। इसलिए मैं आपने देखा होगा कि अक्सर मैं स्क्रीनशॉट पाकिस्तानी चैनलों के या जहां से मुझे सबूत मिलते हैं वो मैं लगातार लगाता रहता हूं। लेकिन ये मेरा सेकेंडरी चैनल है, जो DD React है ये मेरा सेकेंडरी चैनल है। जो मेरा प्राइमरी चैनल है, जो मेरा मेन चैनल है, वो है Defence Detective. और वहां पर फिलहाल हफ्ते में एक वीडियो ही कर पाता हूं क्योंकि रिसर्च में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, फैक्ट्स को ढूंढने में, उनको निकालने में बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग चीज़ है। पता नहीं आपने मेरा वो चैनल देखा है कि नहीं देखा है, लेकिन मेरी गुजारिश है कि आप एक बार वो चैनल देखिएगा। और मेरे दर्शक जानते हैं कि मैं वहां पर कैसा काम करता हूं।
मैं दूसरे यूट्यूबर्स की तरह नहीं हूँ, मैं कोई लफाजी नहीं करता, मैं कोई मनगढ़ंत बात नहीं करता, मैं कोई वॉर मॉन्गरिंग नहीं करता कि पाकिस्तान की ऐसी, चाइना की तैसी, हम तो उड़ा देंगे, भड़का देंगे, ये कर देंगे, मैं ऐसी कोई बात नहीं करता। मैं जो भी बातें करता हूँ मैं लॉजिकल, फैक्ट्स और उस पर देख करके करता हूँ। तो मैं कहूँगा कि आप एक बार Defence Detective को ज़रूर देखें और फिर आप अपनी राय एक कायम करें। अब जो अगला हिस्सा आपने अपने मेरे मैसेज, जो मुझे आपने मैसेज दिया है उसमें किया है, वो मेरी नेगेटिविटी को लेकर किया है। तो चलिए पहले आपने जो कहा है वो देख लेते हैं और फिर उस पर मेरा रिएक्शन देते हैं, मैं अपना पक्ष उस पर रखता हूं।
थोड़ा सा बुरा तब फील होता है जब वो मजाक बनाते हैं हमारी वीडियोस का और ये कहते हैं कि हमें पाकिस्तान से कोई कंसर्न नहीं, पाकिस्तान चाहे जो भी कर ले हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो सर बहुत माजरत के साथ, लेकिन ये बात आपकी गलत है कि पाकिस्तान जो भी कर ले आपको फ़र्क तो पड़ता है।
सोहेब भाई, इसके लिए भी आपका बहुत शुक्रिया। आपने कहा कि मैं आप लोगों के वीडियोस का मजाक बनाता हूं। तो सोहेब भाई, आपको शायद थोड़ा मुझे समझने में आपको शायद कोई दिक्कत हुई है। मैं आप लोगों के वीडियोस का मजाक बिल्कुल नहीं बनाता। मैं मजाक बनाता हूं उन लोगों का जो आपके लोगों के वीडियोस में आके उल्टी सीधी बातें करते हैं, इलॉजिकल बातें करते हैं, जिनका कोई तारतम्य नहीं होता, जिनका कोई फैक्ट से वास्ता नहीं होता। मैं उनका मजाक बनाता हूं। और इतनी सारी जब ये इलॉजिकल बातें जब एक लिमिट से ऊपर हो जाती हैं तो मुझे थोड़ा बहुत गुस्सा आ जाता है। भाई इंसान हूं, थोड़ा बहुत तो फ्रस्ट्रेट होऊंगा कि भाई क्या बोल रहे हो यार, कुछ पढ़ लो, कुछ लिख लो, गूगल है यार, फोन है, स्मार्टफोन है, नेट चल रहा है, सर्च ही कर लो कि क्या टॉपिक है और क्या इस पे मुझे बात करनी है। तो मैं उनके लिए कहता हूं कि भाई आ, आप जो प्रोपागेंडा कर रहे हो, आप जो झूठी बातें वीडियोस में आके किसी के यूट्यूबर्स के बोल रहे हो, आ, उनका कोई आप सबूत देते नहीं हो, तो मैं उनके लिए कहता हूं कि आप कहते रहो, करते रहो, हमारे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, हम इंडिया के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता इसका। तो मैं ये बात उन लोगों के लिए कहता हूं, ना कि पाकिस्तान के लिए कहता हूं। तो अगर आपने मेरी इन बातों को पाकिस्तान के लिए समझ लिया है तो प्लीज जरा इसको रीडिफाइन करें। और मैं ये बातें पाकिस्तान के लिए कभी नहीं कहता, मैं हमेशा उन इंडिविजुअल के लिए कहता हूं जो इलॉजिकल बातें करते हैं, और ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए अब थोड़ा आगे देख लेते हैं कि आगे और आपने क्या कहा है, फिर उसका काउंटर पक्ष मैं रखता हूं।
हम हमसाया मुल्क हैं, हम इस टाइम जिस भी कंडीशन में हैं और अप्स एंड डाउन्स ममालिक के में आती रहती हैं किसी भी कंट्री में। आप इंडिया को ही देख लें कि नाइन्टीज़ में या नाइनटीन से पहले इंडिया की क्या कंडीशन थी। अगर इंडिया ने अब ग्रो किया है तो हम उसे अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में अभी बुरे हालात हैं, पाकिस्तान अभी बिल्कुल पीछे की तरफ जा रहा है, तो अवेयरनेस की ज़रूरत है।
सोहेब भाई, मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूं कि अवेयरनेस की जरूरत है, भारत में भी, पाकिस्तान में भी। और इसीलिए सैकड़ों वीडियोस में मैंने अपने ये बात कही होगी कि भाई पढ़ाई कीजिए, मैं हमेशा इस बात पर जोर देता आया हूं कि पाकिस्तान के युवाओं को पढ़ना पड़ेगा, अच्छी नॉलेज, अच्छी एजुकेशन रखनी पड़ेगी, क्योंकि पढ़ाई इकलौती ऐसी चीज है, इकलौती ऐसी चीज है जो आपके सोचने का तरीका बदल देती है, आपको दुनिया को देखने का नजरिया बदल देती है, आपके लिए नए अवसर पैदा करती है, नई चीजें दिखाती है और आ, काम करने के भी कई दरवाजे खोलती है। और मेरे दर्शक जानते हैं कि मैंने ये बात हमेशा कही है कि पाकिस्तान के जो नौजवान हैं वो सरकार से स्कूल मांगे, वो सरकार से कॉलेज मांगे, यूनिवर्सिटीज मांगे, आर एन डी सेंटर्स मांगे। और इसीलिए शायद मैं पाकिस्तान की शिक्षा नीति की बहुत बुराई करता हूं, बहुत क्रिटिसाइज करता हूं मैं पाकिस्तान की एजुकेशन पॉलिसी को। इसीलिए करता हूं क्योंकि बहुत ज्यादा पुरानी है, वो दुनिया के साथ मैच नहीं करती। अगर वहां से आप डिग्री ले भी लोगे तो आगे नहीं बढ़ पाओगे। यही बात मैं हमेशा अपने वीडियोस में कहता हूं और कोशिश करता हूं कि भाई किसी तरह आप लोग अपनी एजुकेशन पॉलिसी जो है वो उसको चेंज करवाएं। और मुझे लगता है कि दर्शकों के कमेंट्स, मेरे दर्शकों के कमेंट्स आपके पास जरूर आए होंगे, आपने उनको पढ़ा होगा, उनके कमेंट्स से आपको ये पता लगा होगा कि मैं पाकिस्तान का मजाक बिल्कुल नहीं बनाता। तो ये बात आपकी गलत है कि मैं पाकिस्तान का मजाक बनाता हूं। इनफैक्ट मैं तो ऐसे लोगों पर लगातार कमेंट भी करता रहता हूं कि भाई कैमरे पर बोलने से पहले जरा सोच लें, समझ लें, उसके बाद बोलें, क्योंकि आपकी बातें सिर्फ पाकिस्तान में नहीं देखी जाती, आपकी बातें भारत में देखी जाती हैं, आपकी बातें दूसरे देशों में देखी जाती हैं। फिर उन बातों को आ, सबूत के तौर पर पेश किया जाता है कि भाई देखिए ये है पाकिस्तान के लोग और ये जो हैं जो ये पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं आ, वो कुछ भी आके कुछ भी बोल के चले जाते हैं, बेसिर पैर की बातें बोल देते हैं और आ, आप लोगों की वजह से पाकिस्तान जो है वो मजाक का पात्र बनता है। तो सोहेब भाई, ये पाकिस्तान का मजाक उड़ाना नहीं हुआ, ये मैं उन लोगों को, मैं उस आदमी को समझा रहा होता हूं जिसकी वजह से पाकिस्तान पर हंसने का मौका बनता है।
चाहे हमें भी चाहिए कि हम अपनी बेहतरी के लिए काम करें और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी थोड़ा सा थोड़ा सा हमें सपोर्ट करें, पॉजिटिव एक मैसेज दिया करें, आप रिएक्शन दें, आपका राइट है यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे जो भी चीज़ आती है उस पर रिएक्शन देना किसी भी यूट्यूबर, किसी भी सोशल मीडिया एक्टिविटीज एक्टिविस्ट का राइट है, लेकिन रिएक्शन दें, मजाक नहीं बनाएं। ये रिक्वेस्ट है, मतलब मेरी तरफ से, ये मेरी मेंटेलिटी के मुताबिक मैंने बात की है, रिक्वेस्ट है, आगे आपको जो बेहतर लगे आप वो करें।
सोहेब भाई, आप चाहें तो मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, मैं मजाक सिर्फ उन भाइयों का, उन बहनों का उड़ाता हूं जो बेसिर पैर की बातें करते हैं, जो इलॉजिकल बातें करते हैं, सुनी सुनाई बातें, और व्हाट्सएप पर जो फॉरवर्ड्स आते हैं ना, उनको सही मान लेते हैं और उनकी बातें करने लगते हैं। तो जब भी मैं काउंटर करता हूँ, उसके लिए फैक्ट्स निकाल कर लेकर आता हूँ, सबूत के तौर पर स्क्रीनशॉट शेयर करता हूँ, बताता हूँ कि भाई आपने झूठ बोला है, आपने प्रोपेगेंडा फैलाया है। और सोहेब भाई, पता नहीं आप मेरे बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते, मेरे दर्शक जानते हैं। पिछले 20 साल में मैंने इंडिया के टॉप मोस्ट न्यूज़ चैनल्स में काम किया है, कंटेंट का ही काम किया है मैंने। जो इस समय मैं जैसे वीडियोस बना रहा हूं तो मैं टीवी के लिए भी यही काम करता हूं। एसोसिएट एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर अभी मैंने छोड़ा है, तो ये मेरी डिजिग्नेशन थी। तो आप समझ सकते हैं कि मेरे पास अनुभव बहुत लंबा है और मैं जानता हूं कि कब कहां क्या बोलना है, किस खबर की अहमियत क्या है, किस खबर की वेटेज कितनी है और कौन सा टॉपिक कैसा है। तो <clears throat> अभी आपके ही किसी वीडियो में एक भाई साहब ने कहा कि मैं मीडिया में काम करता हूं और उन्होंने भारत की मीडिया पर सवाल उठा दिया कि देखिए ये बड़ी खबर बना देते हैं, न्यूजीलैंड का दौरा जो कैंसिल हुआ था उस पर उन्होंने कहा, तो मैंने उसका जवाब दिया है उसमें और काउंटर के साथ दिया है। तो अब मैं आपसे कहूंगा कि वो वीडियो जरा आप एक बार जाके देखिएगा मेरा जो मैंने रिएक्शन दिया है आपके वीडियो पर, कि जो फिजा अकबर खान हैं और जो किरण नाज हैं, आपकी इतनी बड़ी मीडिया पर्सनालिटी है, नंबर वन एंकर कहती हैं वो अपने आप को, वो हमारे पीएम को किस तरह गाली देती हैं एक तरह से।
सुना है सरहदों पर तनाव है। जी हाँ, भारत में चुनाव। पाकिस्तान को धमकियां देना तो चाय वाले मोदी की मजबूरी है, लेकिन टांगे जरूर काफी होंगी कि अगर पाकिस्तान ने जवाब दे दिया तो एक था मोदी या एक था हिंदुस्तान ना हो जाए। हमारा वजीर आजम कोई चाय वाला मोदी नहीं बल्कि एक सेंसिबल, एक विजनरी शख्सियत है।
मैं पाकिस्तानी था, जो मर्जी मैं कर लूं, मैं अंग्रेज तो बन नहीं सकता। आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है। तो इसलिए
एक ही ऐसा मकार शख्स है जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों के जाल बुनता है। सुन लो नरेंद्र मोदी, अब ऐसे नहीं चलेगा। कान खोल के सुन लो, कान खोल के कि हम तुमसे कश्मीर भी लेंगे और जरूरत पड़ी तो तुम्हें और तुम्हारी मोदी सरकार को चीर भी देंगे इंशाअल्लाह। याद रखना मेरे लिए। क्या भारत जंग के लिए तैयार है? क्या भारत एक एटमी जंग का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या भारत इस जंग के बाद अपना नामो निशान दुनिया के नक्शे पर तलाश कर सके?
आप एक नाम बता दें जो भारत के एंकर ने किसी ने आ, इमरान खान या पाकिस्तान के किसी भी पीएम को उस लहजे में बात की हो। भारत का मीडिया बहुत समझदार है इन मामले में, बहुत ज्यादा समझदार है। हम ये नहीं देखते कि वो इमरान खान है कि नवाज शरीफ है, हम ये देखते हैं कि वो किसी कंट्री के पीएम हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको भी हमारे देश में जो पीएम है उनको वैसी ही नजर से देखना होगा। लेकिन उन दो एंकरों ने, उनके जैसे और भी कई एंकर हैं जो लिटरली गालियां दे रहे होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर को।
तो आप देखिएगा, मैं कहेंगे तो मैं आपको बहुत सारे लिंक्स भेज दूंगा, हमारे पास बहुत सारे लिंक्स हैं, मैं भेज दूंगा, तो देखिएगा। और <clears throat> Pakistan के दर्जनों रिएक्शन चैनल हैं जो मेरे जो Defence Detective पर मैं वीडियोस बनाता हूं उन पर रिएक्शन देते हैं। और कभी मैंने कई लोगों को इंडिविजुअली टारगेट किया उस पर कि आप गलत बोल रहे हो, प्रोपेगेंडा फैला रहे हो, तो उसका काउंटर वीडियो बनाए। उसमें भी मेरी भाषा आप देखिएगा, मैं कभी बेअदबी नहीं करता किसी की भी। लोग मुझे गालियां देते हैं मेरे कमेंट्स में, लोग मुझे गालियां देते हैं, पाकिस्तान के लोग गालियां देते हैं, मैं कभी उनको वैसे गाली नहीं देता। हाँ, एक आध को कभी दिया होगा जिन्होंने बहुत ज्यादा कर दिया लगातार, तो कभी किया होगा कमेंट्स में, लेकिन वीडियो में कभी नहीं करता मैं। और हमेशा मैं शालीन भाषा का ही इस्तेमाल करता हूं। तो इसलिए मुझे लगता है कि मेरी जबान से कभी ऐसी बातें नहीं निकलती जो सामने वाले को नीचा दिखा रही हूं, सामने वाले को घटिया बता रही हूं। मैं ऐसी जबान का इस्तेमाल कभी नहीं करता, क्योंकि मैं खुद ऐसा नहीं हूं। मैं अपने आसपास जहां पे रहता हूं, जो मेरी सोसाइटी है, जो मेरा समाज है, हजारों लोग मुझे यहां पे जानते हैं। पिछले 20 साल से मैं मीडिया इंडस्ट्री में था, तो सोचिए मास कम्युनिकेशन का मेरा काम है, तो हजारों लोगों से मिला। किसी एक शख्स ने यह बात मुझसे नहीं कही कि यार आपकी भाषा जो है बड़ी खराब है या आप ऐसे मत बोला करो। तो हाँ, यहां पर थोड़ी बहुत Roasting करता हूं मैं, लेकिन बाकी रोस्टर जो हैं उस तरह से Roasting नहीं करता मैं जब बाकी जैसे लोग रोस्ट करते हैं। मेरे रोस्ट करने का तरीका भी बहुत शालीन और सभ्य है, बहुत इज्जत के साथ मैं रोस्ट करता हूं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरी बात सोहेब भाई, अ, मेरा पक्ष समझ में आ गया होगा। और मैं बिल्कुल वैसा नहीं हूं जैसा आपने कहा कि मैं पाकिस्तान का मजाक उड़ाता हूं। और अगर पर्सनली आपको कोई बात बुरी लगी है तो हाथ जोड़कर आपसे माफी भी मांगता हूं कि भाई अगर, अ, पर्सनली मेरी, मेरा कोई कमेंट आपको बुरा लग गया हो या आपको लगा हो कि ये शायद कमेंट मैंने आपके लिए किया हो, तो मैं बिल्कुल किसी यूट्यूबर के लिए मैं नॉर्मली ऐसे कमेंट्स नहीं करता जो अच्छा काम कर रहे हैं। जो प्रोपेगेंडा फैला रहे होते हैं उनके लिए मैं जरूर थोड़ा बहुत इस्तेमाल करता हूं ऐसे शब्दों का, लेकिन वो भी शालीन शब्द होते हैं, वो गाली गलौज बिल्कुल नहीं करता मैं। और, अ, थोड़ा सा आपने जितना वक्त अपने वीडियो में दिया उससे थोड़ा सा ज्यादा वक्त मैंने ले लिया अपना पक्ष रखने के लिए, क्योंकि भाई सफाई देने वाले को तो थोड़ा टाइम ज्यादा चाहिए होता है ना, तो इसका भी माफी मांगता हूं कि भाई ज्यादा वक्त मैंने आपके लिया। और मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी बातों से या जो मैंने पक्ष अपना रखा, जो पॉइंट्स मैंने रखे, जो आपने बातें कही, जो आपने एक छोटा सा आरोप मेरे ऊपर लगाया कि भाई, आ, मैं पाकिस्तान का मजाक बनाता हूं, तो शायद अब आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी कि मैं पाकिस्तान का मजाक बिल्कुल नहीं उड़ाता। और आपके मन में जो शिकवे हैं वो शायद काफी हद तक मैं दूर कर सका होऊंगा। अगर नहीं हुए हैं तो आपने मुझे Facebook पे मैसेज किया था, दोबारा से आप मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको मैसेज पे जवाब दे दूंगा, उससे भी बात नहीं बनेगी मुझे, मैं आपको अपना फोन नंबर दे दूंगा, आप मेरे से फोन पे बात कर लेना, कोई रोक टोक नहीं है। पाकिस्तान के कुछ यूट्यूबर्स हैं जिनसे मैं डायरेक्ट बात करता हूं, आप यकीन मानिए, और उनसे भी आप बात कर सकते हो। जो लोग मुझे जानते हैं, जो मुझसे कांटेक्ट में हैं, वो आपको बताएंगे कि मैं कैसा आदमी हूं।
तो बस इतना ही कहना था। तो उम्मीद है सोहेब भाई आपको मेरी बातें बुरी नहीं लगी होंगी और आइंदा हम लोग ऐसे ही अपने अपने मुल्कों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे। और हम दोनों की कोशिश, मुझे भी लगता है कि आप भी ये कोशिश करिए कि हम जितना प्रोपेगेंडा को मिटा सकें, झूठी बातों को काट सकें, तो क्लियरिटी बढ़ेगी। और जब सच्ची बात होती है तो ना उसको याद रखने की जरूरत पड़ती है, ना उसे बार बार दोहराने की जरूरत पड़ती है। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।